तो दोस्तों, पिछले महीने जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फ्रांस का दौरा हुआ था, तब खबरों में ये जानकारी दिया गया था कि इंडियन नेवी के द्वारा अपने carrier base multi role fighter एयरक्राफ्टों के जरूरतों को पूरा करने के लिए एफ एटीन सुपर हॉर्नेट और राफेल एम एयरक्राफ्टों में से राफेल एम एयरक्राफ्टों को परचेज किया जाएगा। और दोस्तों, तब खबर ये भी आया कि भारत और फ्रांस के बीच में जल्द ही छब्बीस राफेल एम एयरक्राफ्टों की खरीदारी को लेकर बातचीत होगा, लेकिन इस दरमियान इस बात का खुलासा नहीं हुआ कि कब भारत और फ्रांस के बीच में इन हथियारों के डील के ऊपर हस्ताक्षर होगा। पर दोस्तों, एक महीना गुजरा नहीं, लेकिन भारत और फ्रांस के बीच में राफेल एम एयरक्राफ्टों के डील को लेकर चर्चा शुरू हो गया। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्रांस दौरे के बाद पहली बार की तरह दोनों देशों के अधिकारियों के बीच में राफेल एम एयरक्राफ्टों के डील को लेकर चर्चा शुरू हुआ। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि फ्रांस के डिफेंस मिनिस्ट्री के एक बहुत बड़ा डेलीगेशन, जिसमें कि कई सारे फ्रांस के गवर्नमेंट के वरिष्ठ अधिकारी है, वो भारत के दौरे पे आए हैं और भारत के अधिकारियों के साथ, मतलब उनके काउंटर पार्ट्स के साथ 5.5 बिलियन डॉलर की लागत से राफेल एम एयरक्राफ्टों के डील को लेकर चर्चा शुरू किए। मतलब दोस्तों, ये अब साफ हो चुका है कि भारत फ्रांस से जो 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को परचेस करने जा रहा है, उसका लागत करीबन 5.5 बिलियन डॉलर होगा। पर यहाँ पे अगर एग्जैक्ट प्राइस को देखा जाए तो इंडियन करेंसी में बताया जा रहा है कि ये करीबन 45,000 करोड़ रुपया का डील होगा, जबकि यूरोपियन करेंसी मतलब फ्रांस के करेंसी में बताया जा रहा है कि ये करीब करीब 5 बिलियन यूरो का डील होगा, जिसका अगर डॉलर में इक्विवेलेंट देखा जाए तो ये करीब करीब 5.43 बिलियन डॉलर होता है, जिसका सिंपल मतलब ये है कि भारत के द्वारा 200 मिलियन डॉलर से थोड़ा अधिक हर एक एयरक्राफ्टों के लिए खर्चा किया जाना है। दोस्तों, ये जो 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को खरीदने का बात कहा गया है, इनमें असल में सभी एयरक्राफ्ट राफेल एम एयरक्राफ्ट नहीं, बल्कि इनमें से करीबन 22 एयरक्राफ्ट ऐसा होगा जो कि राफेल एयरक्राफ्टों के मरीन वेरिएंट मतलब सिंगल सीटेड मरीन वेरिएंट होगा। तो वहीं पे बाकी चार एयरक्राफ्ट असल में राफेल एयरक्राफ्टों के ट्विन सीटेड ट्रेनर वेरिएंट होगा। दोस्तों, रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि फ्रांस के जो डायरेक्टरेट जनरल ऑफ आर्मामेंट के एशिया के अधिकारी हैं, मतलब जो फ्रांस के हथियारों के एक्सपोर्ट को लेकर एशिया में काम करते हैं, वो इस डेलीगेशन के हिस्से है और इसमें कुछ फ्रांस के डिफेंस मिनिस्ट्री के भी वरिष्ठ अधिकारी है, जिनका मुलाकात भारत के अपने काउंटर पार्ट्स के साथ हुआ है। और भारत के डेलीगेशन में बताया जा रहा है कि इंडियन नेवी के अधिकारी भी शामिल है जो कि इन राफेल एम एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करता होगा। इवन रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि बातचीत के प्रोसेस को उसी तरीके से स्टार्ट किया गया है जिस तरीके से एयरफोर्स के लिए छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने के दरमियान बातचीत किया जा रहा था। इवन दोस्तों, ये भी बताया जा रहा है कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके अनुमति देने के बाद ये पहली बार की तरह जहां पे बातचीत हो रहा है, तो वहीं पे इस अनाउंसमेंट के आठ हफ्ते के अंदर भारत की तरफ से फ्रांस के गवर्नमेंट के सामने एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके एक लेटर ऑफ रिक्वेस्ट या फिर कहे तो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भी जारी करना है, जिसमें कि इन एयरक्राफ्टों के कट ऑफ डेट शामिल रहेगा। वहीं पे दोस्तों, अलग अलग तरीके के सोर्सेस के द्वारा ये भी जानकारी दिया जा रहा है कि फ्रांस के गवर्नमेंट और भारत के गवर्नमेंट के बीच में इन राफेल एम एयरक्राफ्टों के डील को लेके अलग अलग स्तर पे कई सारे मीटिंग अभी भी होना है और उसके बाद ही इन राफेल एयरक्राफ्टों के खरीदारी के ऊपर मोहर लगेगा। हालांकि दोस्तों, ये तो सुनिश्चित हो चुका है कि भारत राफेल एयरक्राफ्टों को परचेस करेगा और वो भी 5.5 बिलियन डॉलर के लागत से, लेकिन यहाँ पे अभी भी इन बातों का सुनिश्चित करना है कि एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद ट्रेनिंग, उसके मेंटेनेंस किस तरीके से होगा और फ्रांस की तरफ से इन एयरक्राफ्टों में भारत को और क्या क्या दिया जाएगा, जबकि इसके अलावा डील के ऊपर हस्ताक्षर होने के कितने महीने के बाद भारत को राफेल एम एयरक्राफ्ट मिलेगा और उससे पहले क्या फ्रांस की तरफ से ट्रेनिंग के लिए कुछ अन्य एयरक्राफ्टों को भारत को दिया जाएगा। हालांकि खबरों में यह भी दावा किया जा रहा है कि राफेल एम एयरक्राफ्टों के डील के ऊपर हस्ताक्षर होने के छह महीने के अंदर फ्रेंच गवर्नमेंट के द्वारा फ्रांस के नेवी के तरफ से इस्तेमाल किए जाने वाले शायद दो राफेल एम एयरक्राफ्टों को इंडियन नेवी को दिया जाए, जो कि ट्रेनिंग के पर्पोज में इस्तेमाल होगा, जबकि बाद में जब राफेल एयरक्राफ्टों के डिलीवरी शुरू होगा तब ये जो फ्रेंच नेवी के एयरक्राफ्ट है ये फ्रांस फिर वापस ले लेगा। हालांकि इसके अलावा भारत और फ्रांस के बीच में राफेल एयरक्राफ्टों को लेकर और भी कई स्तर में बातचीत हो रहा है, जिनमें बताया जा रहा है कि फिलहाल फ्रांस के पास राफेल एयरक्राफ्टों को लेकर एक बहुत बड़ा ऑर्डर है और इन कारणों की वजह से फ्रांस को राफेल एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन रेट है उसे भी बढ़ाना है। फ्रांस के पास फिलहाल हर साल अठारह राफेल एयरक्राफ्टों को निर्माण करने का क्षमता है, जिसे कि फ्रांस बढ़ा के तीस एयरक्राफ्ट पर ईयर तक करना चाहता है और इसके लिए भी एक तरीके से फ्रांस को भारत का मदद चाहिए। और भारत के जो एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर है वो भी राफेल एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट को बढ़ाने का एक जरिया होगा, क्योंकि इस टेंडर के अंतर्गत अगर राफेल एयरक्राफ्टों को चुना जाता है तो इन एयरक्राफ्टों को भारत में ही मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत निर्माण किया जाना है, जिसका मतलब है कि अलग एक प्रोडक्शन लाइन बनेगा। और फ्रांस फिलहाल इस फोकस में है कि इस प्रोडक्शन लाइन का इस्तेमाल किस तरीके से एशियन कस्टमरों के लिए किया जा सके। दूसरी तरफ आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि भारत और फ्रांस के बीच में राफेल एयरक्राफ्टों के अंदर किस तरीके से भारतीय हथियार खास करके अस्त्र एयर टू एयर मिसाइलों को लगाया जा सके उसे लेके भी बातचीत हो रहा है और जल्द ही शायद इसे लेके भी दोनों तरफ के अधिकारियों के द्वारा क्लियरेंस दे दिया जाए, जिसके बाद भारत के ये एयर टू एयर मिसाइल केवल मात्र इंडियन एयरफोर्स के राफेल एयरक्राफ्टों में ही नहीं बल्कि इंडियन नेवी के राफेल एम और शायद कुछ अन्य देशों के भी राफेल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल हो सके। अब दोस्तों एक तरफ तो जहां पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्रांस दौरे के दरमियान जिन डीलों को लेके बातचीत हुआ था उन डीलों को लेके काम आगे चल रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्रांस दौरे से पहले एक अमेरिका का भी दौरा था और इस दौरे में भी भारत और अमेरिका के कई सारे महत्वपूर्ण डिफेंस डीलों को लेके बातचीत हुआ था, जिनमें एक डील है जेट इंजन का डील। दोस्तों ये भारत के लिए सबसे महत्वपूर्ण डीलों में से एक है, क्योंकि इन जेट इंजनों को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के अंतर्गत अगर भारत हासिल कर लिया तो दोस्तों इससे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट जहां पे स्मूथ हो जाएगा तो वहीं पे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के सर्विसेबिलिटी रेट भी बढ़ेगा और ये और अधिक मात्रा में इंडिजीनियस हो जाएगा। और दोस्तों ये जेट इंजन डील को लेकर हाल ही में ही अमेरिका के राजदूत एरिक गार्सेटी के तरफ से एक बयान दिया गया और उनका कहना है कि ये जो game changing jet engine technology transfer है ये जल्दी हो जाएगा। दोस्तों एरिक गार्सेटी के तरफ से अपने बयान में बताया गया है कि अमेरिका और भारत के बीच में ये जो जेट इंजन का डील है ये असल में दोनों देशों के बीच का ऐसा पहला ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी का डील है जिसे जल्द ही अमेरिका के जो कांग्रेस है उसके तरफ से अप्रूवल दे दिया जाएगा। और दोस्तों ये जो जल्दी है ये कुछ महीना नहीं बल्कि कुछ दिनों का इंतजार है। और उनका ये भी कहना था कि इस डील को लेके जो बड़े बड़े चैलेंजेस थे वो तो पूरा हो चुका है और अब सामने केवल मात्र छोटा मोटा कुछ बातचीत ही बाकी है और इसे भी जल्द ही संपूर्ण कर लिया जाएगा।
एरिक गारसेटी की तरफ से अपने बयान में ये भी बताया गया है कि अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडेन जल्द ही भारत के दौरे पे आएंगे और ये दौरा असल में जी ट्वेंटी के समिट के दरमियान होगा। हालांकि उनके तरफ से यूक्रेन रशिया के लड़ाई को लेके जो घटनाएं घट रहा है उसे लेके भी बयान दिया गया और उनके द्वारा ये भी बताया गया है कि जी ट्वेंटी के मीटिंग के दरमियान अमेरिका यूक्रेन और रशिया के लड़ाई को लेके जो ज्वाइंट डिक्लेरेशन है उसमें मदद तो करेगा, लेकिन उसमें इस्तेमाल होने वाले लैंग्वेज को लेके किसी भी तरीके से कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। जो कि दोस्तों अभी से ही दर्शा रहा है कि जी ट्वेंटी के मीटिंग के दरमियान यूक्रेन रशिया का लड़ाई एक बहुत बड़ा मुद्दा बन सकता है और इस मुद्दे को लेकर भारत और कई सारे भारत के साथी देशों के बीच में मतभेद हो सकता है। और दोस्तों इससे पहले भी जब जी ट्वेंटी के अलग अलग मीटिंगों को भारत में आयोजित किया गया था तब भी कुछ देशों के तरफ से ज्वाइंट डिक्लेरेशन को लेकर मतभेद उठाया गया था और एक तरीके से भारत को प्रेशराइज करने का भी प्रयास किया गया था कि भारत भी इसमें रशिया को खरी खोटी सुनाए, लेकिन भारत की तरफ से उन देशों के दबाव को नहीं झेला गया। लेकिन इस बार माना जा रहा है कि जो बाइडेन के दौरे के दरमियान इसे लेके एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया जा सकता है और अमेरिका इस प्रयास में रहेगा कि किसी भी तरीके से भारत को भी रशिया के विरुद्ध और यूक्रेन के सपोर्ट में लाया जा सके और जी ट्वेंटी के मीटिंग के दरमियान एक ऐसा ज्वाइंट डिक्लेरेशन को जारी किया जाए जो संपूर्ण रूप से रशिया के खिलाफ हो और उसमें भारत को भी साथ लाया जा सके। पर दोस्तों मेरा मानना यह है कि ये शायद अमेरिका का एक खाम ख्याली ही है, क्योंकि भारत इस तरीके के काम को नहीं करेगा और इस मामले में न्यूट्रल ही रहेगा। लेकिन दोस्तों जी ट्वेंटी के मीटिंग भारत और अमेरिका और भारत और रशिया के जो रिलेशनशिप है उसके लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस मीटिंग के बाद ही ये डिसाइड होगा कि असल में भारत किस पक्ष में है। हालांकि अभी तक तो यही लग रहा है कि भारत न्यूट्रल पक्ष में ही रहेगा और कोई भी देश को इससे नाराजगी नहीं होगा। पर वहीं पे दोस्तों जो बाइडेन के इस दौरे के दरमियान शायद भारत और अमेरिका के बीच में जेट इंजन के डीलों के ऊपर भी हस्ताक्षर हो और शायद ऐसे डील को लेकर भी अमेरिका के तरफ से भारत को प्रेशराइज करने का प्रयास किया जाए ताकि भारत अमेरिका के बातों को मानते हुए रशिया के खिलाफ बयान दे। पर इससे पहले भी भारत के तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि किसी भी तरीके से भारत ऐसे किसी डील के लिए अपने नेशनल इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। और इसी कारण के वजह से जब कुछ महीने पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अमेरिका दौरा था तब जेट इंजन के डील के डील में एक ऑल्टरनेटिव के रूप में फ्रेंच और ब्रिटेन के इंजनों को भी रखा गया था। मतलब अमेरिका को यह साफ कर दिया गया था कि अमेरिका अगर अपने इंजनों को लेके अपने शर्तों को ना कम करता है तो भारत किसी भी कारण से इंजनों के लिए नहीं झुकेगा और भारत के पास इसका ऑल्टरनेटिव भी है। और शायद इन्हीं कारणों के वजह से अमेरिका के द्वारा दुनिया में पहली बार 80 प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने के लिए भी हामी भरा गया। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि जो बाइडेन के भारत दौरे के दरमियान भारत और अमेरिका के बीच में जेट इंजनों के डील के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है या नहीं हो सकता, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।